राजस्तान के मौस्म को लेकर बड़ा अपडेट राजस्तान में आसे चलेगी तेजान्दी विकाने जोदपूर संभाग के जिरो में 30 किलो मेटर तक तेजान्दी चलने की है चितावनी राजस्तान के मौस्म में लगातार उत्राव चलाव का दोर जारी है वह जिन सेरों में कल तापमान गिरा था वहाँ फेसे पारा उपर चला गया है वही सबसे ज्यादा ठंड जो है करोली में रही करोली के लावा चुरू हन्मान गड़ और सिरोई बाराज उदेपूर और सित अगले एक अपते तक मौस्म सुफक रहेगा इसके लावा आज से कमजूर पक्सी मिक्सोब भी सक्री होगा जिसके परभाव से पक्सी मिरास्तान के जिलों में 30 किलोमेटर पती घंटे की रप्ता से तेज हवाई चलने की संभावना यानि आंदी चलने की संभावना है वही साथी 12 फरविर से एक बार पूने आपर उत्तरी हवाव का परभाव से नियुद्वत आपमान में 2 से 4 डिगरी गिरावट की संभावना जिताई गई है वही पक्सी मिक्सोब का सार आज से आपर गंगा नगार हरुमार गरवर देख़नी को मिल सकता है जहां आज सुबे आस जलना सुरू हो जाएगी वह राजे की मौसम के सत्य अगरा देखे तो आज चुरू में गंगानगर फतेपूर बाडमेर और चितुरुकर पिलाने और जमें भिलवाडा की कई अलाकों में आपर एक से पाच जिगर तक की तापमान में बड़ोत्री हुई है बाडमे में भी मिनिममं टैपिचर 3.5 डिग्री बढ़कर ये 4.45 डिग्र देखे तापमान पहुँच गया वह फतेफूर में कल जो है तापमान जो है 4.3 ताप बढ़कर ये 9.8 पहुच गया है जेसे बी में भी निउतर पतापमान में बड़ोत्री दच हुई है डुंगर पूर में सबसे यहां पर 32 से जधा रहा उन जिलों के नाम बता इतने तो आपको यह पर 32 डिगरी पहरा नाम आता है बाड मेर 32 जीपर दश्किया गया जर्वजेसरु में 32 एक डिगरी और जानूर में 32 सब्सक्राइब करें तो यहां पर साड़े नो चितोड़ गड़ और उद्यपूर में नो दसनों दो और इसके लबा करोली में साड़े सलों दो और चुरू में साड़े सलों पांच और अनुमार गड़ में नो दसनों एक ताप मांति यहां पर रिकॉर्ड किया गया है अच्छ दो पूद्सक्राइब करें था ट्लाएब